हेलो फ्रेंड, आज हम आपको बताएंगे नींबू से पनीर को कैसे बनाया जाता है, कैसे दूध फाड़ा जाता है नींबू से, और फिर उसका हम पनीर बनाएंगे। इसके लिए मैंने एक भगोना लिया हुआ है दूध के लिए। यहाँ पर मैंने 2 लीटर दूध लिया हुआ है और एक सूती कपड़ा लिया हुआ है, मार्किन है ये, मैंने अच्छे से पहले ही साफ कर लिया इसको। एक जाली ली हुई है मैंने, 2 नींबू लिए हुए हैं, रस निकालने के लिए कटोरी ली हुई है और लेमन जूस निकालने के लिए मैंने इसकी सहायता से मैं नींबू का रस निचोड़ूंगी इसमें। आइए पहले हम दूध को छान लेते हैं अच्छे से। हमने दूध को एक बर्तन में निकाल लिया है छान कर। अब हमने गैस को ऑन कर दिया है। गैस को हम फुल रखेंगे, तेज ही रहने देंगे गैस को। जब तक हमारे दूध में उबाल आ रहा है तब तक हम नींबू का रस निकाल लेंगे। नाइफ से हम नींबू को काट लेंगे, ऐसे काटेंगे हम नींबू को। इसी तरह हम दूसरे नींबू को भी काट देंगे। नाइफ से हमने नींबू को काट लिया है। अब हम इसका रस निकालेंगे एक कटोरी में। जब तक हमारे दूध में उबाल आ रहा है तब तक हम नींबू का रस निकाल लेंगे निचोड़ कर। हमने नींबू के रस को निकाल लिया है। अब हम नींबू के रस में थोड़ा पानी ऐड करेंगे। अब हम नींबू के रस को छान लेंगे। हमने नींबू का रस छान लिया है, थोड़ा इसमें हमने पानी भी ऐड कर दिया है। हम बीच बीच में दूध को चलाते रहेंगे और गैस को हम फुल ही रहने देंगे, तेज ही रखेंगे हम गैस को। हमारे दूध में उबाल आ चुका है। अब हम गैस को धीमा कर देंगे। अब हम इसमें जो हमने नींबू का रस निकाला है उसको हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे, एक चम्मच से थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे।
अब हल्का इसको चला देंगे हम। अब धीमी गैस पर इसको हम पकने देंगे। अब हम फिर से डालेंगे थोड़ा सा नींबू का रस। फिर से हम हल्का इसको चला देंगे। फिर से हम इसको पकने देंगे। हल्का हल्का हमारा दूध फटने लगा है। अब ये हम सारा रस डाल देंगे। दूध हमारा फटने लगा है। इसी तरह हम इसको चलाते रहेंगे जब तक दूध से पानी अलग ना हो जाए। हम इसको चलाते रहेंगे। देखिए हमारा फटा हुआ दूध ऊपर आने लगा है पनीर। ये देखिए दूध से पानी अलग हो चुका है। ऐसे ही हम इसको चलाएंगे। हम थोड़ा और इसको चलाएंगे जिससे बिल्कुल भी इसका सफ़ेदपन ना रहे पानी का और पानी से दूध अलग हो जाए। देखिए दूध से पानी अलग हो चुका है। देखिए अब हम गैस को बंद कर देंगे और एक जाली में कपड़ा लगाकर इसको छान लेंगे हम। हमने जाली में कपड़े को लगा दिया है और एक बर्तन में हमने ये जाली को रख दिया है जिससे इसका पानी नीचे निकल जाए। अब हम छानेंगे, पानी को छानेंगे, इसको पनीर के पानी को निकाल देंगे इसमें जाली में डाल के। हम सारे पनीर को ऐसे निकाल लेंगे इस जाली में। हम एक जाली में हमने कपड़ा लगाकर फटे दूध को निकाल लिया है हमने। अब हम इसका पनीर बनाएंगे। अब हम इसमें थोड़ा अच्छा पानी डालेंगे जिससे इसका सारा खट्टापन निकल जाए नींबू का। अब हम कपड़े को फोल्ड करेंगे ऐसे।
ये कपड़े को फोल्ड कर दिया है। अब हम इस पर भारी चीज़ रख देंगे। हम इस पर भारी चीज़ को रख देंगे। मैं यहाँ पर अपने चकले को रख रही हूँ, रोटी बेलने वाले को। 5 मिनट के लिए इसको हम रख देंगे। 5 मिनट हमारे हो चुके हैं। अब हम पनीर को निकाल लेंगे, देखेंगे हमारा पनीर कैसा बना हुआ है। देखते हैं हमारा पनीर कैसा बना हुआ है फ्रेंड। ये देखिए हमारा पनीर बनकर रेडी है। अब हम नाइफ से पनीर को काटेंगे। देखिए फ्रेंड, आप पनीर की सब्जी खाइए, मटर पनीर बनाइए, शाही पनीर बनाइए, पालक पनीर बनाइए, टमाटर पनीर बनाइए। आप कच्चा भी खा सकती हो इसको, नमक डाल के बहुत अच्छा लगता है। और घी में तल के भी आप खा सकते हो, नमक डाल के खा सकते हो, बहुत अच्छा बनेगा। ये बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए मेरा पनीर तैयार है। अब हम पनीर में पानी डालकर फ्रिज में रख देंगे, स्टोर कर देंगे इसको। जब हम इसकी सब्जी बनाएंगे तो इसको बाहर निकाल लेंगे, या हमें कच्चा खाना होगा नमक डाल के, तो हम इसमें नमक डालकर खाएंगे। अभी हम फ्रिज में रख देंगे। पनीर को हमेशा पानी डालकर ही रखना चाहिए फ्रेंड। ये देखिए मेरा कितना सॉफ्ट पनीर बना हुआ है, कितना अच्छा बना हुआ है, चिकना। ये देखिए फ्रेंड कितना अच्छा पनीर बना हुआ है। मेरा 2 लीटर दूध था ये। देखिए कितना अच्छा बना हुआ है। आप भी घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए फ्रेंड। ऐसा होता है कभी कहीं जाते हैं बाहर या बच्चे दूध नहीं पीते हैं तो दूध बच जाता है, उस दूध का हम क्या करें, तो हम पनीर बना लेंगे, तो हमारी सब्जी में काम आता है पनीर, और बच्चे भी खा लेते हैं सब्जी मन से, तो अच्छा रहता है घर में पनीर बनाना। बाज़ार में बहुत महंगा मिलता है, घर पे बनाइए आप, अच्छा भी मिलेगा और मिलावट का नहीं होगा पनीर। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।